Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो सरसों का साग हम अपने घर में लेके आते हैं उसके डंडे हैं, स्पेशली ज़्यादातर मैंने देखा है सब फेंक देते हैं। आज तक मैं भी फेंकती आई हूँ। फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा देखा है कि इसके जो डंडे होते हैं, डंडल होते हैं, उसकी भी हम इतनी यम्मी डिश बना सकते हैं जो हर एक सब्जी के साथ बहुत ही स्वाद से खाएंगे। तो चलिए बताते हैं करना क्या होता है। जैसे कि हम पत्ते पत्ते तो हमेशा तोड़ लेते हैं सरसों का साग बनाने के लिए, पर इसकी जो मोटी मोटी डंडियाँ होती हैं उन सभी को हम फेंक देते हैं। तो अब से इसको फेंकना नहीं है भाई, इसका भी बहुत ही अच्छा जो है यूज़ हो जाता है और हमारी कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होती है। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मेरे चैनल पे आपको मिलते रहते हैं। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। होपफुली आगे भी आपको बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे। और ये एक्सपीरियंस मैंने खुद पे आजमाया है, खुद से टेस्ट किया है, उसके बाद ही मैं वीडियो इसको शेयर कर रही हूँ। अब देखिए मम्मी ने सारे क्या है कि ये डंडल धो के रख लिए हैं और इनको काटना शुरू कर दिया है। अब इसको काटते उसी तरह से हैं जैसे कि सेम की सब्जी होती है या बीन्स होते हैं, हम काटते ना कि टाइट टाइट नहीं काटना होता है, जो सॉफ्ट वाले होते हैं ना उनको काटते हैं और जो रेसे निकल रहे होते हैं उनको निकाल के भी फेंक देते हैं। तो साफ़ करके अच्छे से इन डंडल को काट लेना है। तो देखिए इस तरह से आपको सभी डंडल को काटना है। आगे का जो रेसा था मोटा वाला वो निकाल दिया है और पीछे वाली जितनी भी सॉफ्ट थी वो उनको काट लिया है। अब कढ़ाई में पूरा पानी भर लेना है जिससे कि सारे डंडल अच्छे से उसमें डूब जाएं। और जो गैस की फ्लेम है ना वो आपको सिम नहीं रखनी है, आपको तेज़ रखनी है क्योंकि इनको हमें अच्छे से उबालना है। अभी देखिए आपको ये एकदम ग्रीन ग्रीन दिख रहे हैं क्योंकि अभी ये कच्चे हैं, लेकिन जब ये पूरे अच्छे से पक जाएंगे, अच्छे से में खदक आएगी ना, जब ये उबल जाएंगे तो इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। और मैं जब साग साफ़ कर रही थी तो मम्मी ने बोला इसको क्यों फेंक रहे हो, तो मैंने ये तो कूड़ा है ना, इसका क्या बनेगा। तो उन्होंने कहा कि अरे तुम पागल हो क्या, इसकी तो कितनी अच्छी टेस्टी चीज़ बन जाती है, इसको क्यों फेंकना है, इसको रखो, अभी मैं बताती हूँ क्या करना है। तो फिर देखिए ये पूरा अच्छे से उबाल लिया है उन्होंने। अब इसको इसके अंदर जितना पानी है उसको छलनी से छान देंगे, इसका पानी सारा फेंक देना है। हमें सिर्फ चाहिए इसके डंडल डंडल। और ये हम कोई सब्जी नहीं बनाने वाले हैं, जैसे कि आपको अगर लग रहा हो वीडियो देख के कि इसकी कोई सब्जी बन रही है, तो यकीन मानिए कोई सब्जी नहीं बन रही है, आप एंड तक देखिएगा। अब ये पूरा पानी निकल चुका है और इसको रख दिया है ठंडा होने, क्योंकि जब तक ये गर्म रहेगा हम आगे नहीं कर सकते हैं। अब ये अच्छे से पूरा एकदम ठंडा हो चुका है, इसमें भाप निकलना भी बंद हो चुकी है। अब जिस बॉक्स के अंदर हम इसको बनाने वाले हैं उसी के अंदर ही मम्मी इसको पूरा रख दे रही हैं, जिससे कि बर्तन भी गंदा नहीं होगा, हमारा काम भी नहीं बढ़ेगा। पूरा अच्छे से इसके अंदर रख देंगे। और अब तक तो आप समझ गए होंगे कि इसका बनेगा अचार, बहुत ही टेस्टी टेस्टी, जिसको किसी भी सब्जी के साथ खाएंगे ना वो बहुत ही यम्मी लगा लगेगा। आज तक मैंने बहुत सारे अचार खाए हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम इस तरह का जो एक्सपीरियंस है वो मैं देख रही हूँ।
और चार दिन के बाद जब ये अचार खुद मैंने खा के टेस्ट किया है, जब मुझे खुद में बहुत अच्छा लगा है, उसके बाद ही मैंने ये वीडियो शेयर की है। तो ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जो मैं अब आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वीडियो बना दिया और चैनल पे डाल के आपको दिखा दिया, नहीं, आप भी इसको ट्राई कीजिए, यकीन मानिए कि ये आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। मसाले कुछ बहुत ज़्यादा नहीं डाले गए हैं इसमें, हल्दी डाली है, नमक डाला है, मिर्च अगर आप तेज़ खाते हैं तो तेज़ डाल दीजिए, और ये छोटी जो पिसी हुई राई है वो डाली हुई है। अब डालेंगे सरसों का तेल। सिरका भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, खट्टापन इतने में ही आ जाता है। बस इसको डालने के बाद तीन से चार दिन अच्छे से धूप लगा दीजिए। अब हम क्या है, इसमें तेल डाल के इसको अच्छे से हिला देंगे। तो कुछ अचार पहले का रखा हुआ था, इसलिए मम्मी ने इसमें तेल कम डाला है, क्योंकि उस बचे हुए अचार को भी इसमें मिक्स कर दिया गया है, तो उसका जो मसाला था वो भी मिक्स हो गया है, तो इसमें मसाले की जो क्वांटिटी थी वो बराबर हो चुकी है। ये रहा हमारा चार दिन के बाद धूप में रखा हुआ पका हुआ अचार, जो कि साग के डंडल का बना हुआ है। और मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। जब तक ये चलेगा मैं तो हर एक सब्जी के साथ खाने वाली हूँ, चाहे लंच हो चाहे डिनर हो। तो कैसा लगा आपको ये आज का मेरा वीडियो? अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा। Thanks for watching this video.